साथियों, आज हम कंप्यूटर के बारे में आपके लिए अदर जानकारी लाए हैं, जिसे जानकर आपको आपके जो कंपटीशन है, पटवार, पुलिस वगैरह, इनमें आप अच्छा प्रदर्शन कर सकते हो, क्योंकि आपको पता है आने वाली प्रतियोगी परीक्षा में कंप्यूटर के क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। तो देखते हैं कंप्यूटर के बारे में जानकारी। देखो, कंप्यूटर है, कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था? सन 1822 से अठारह के मध्य चार्ल्स बेबेज नामक वैज्ञानिक ने किया था। चार्ल्स बेबेज ने जो कंप्यूटर बनाया था अठारह के मध्य, उसका नाम क्या था? एनालिटिकल इंजन। क्या नाम था उसका? एनालिटिकल इंजन। चार्ल्स बेबेज द्वारा जो प्रथम कंप्यूटर बनाया गया था, एनालिटिकल इंजन था। बात करते हैं चार्ल्स बेबेज को क्या कहा जाता है? कंप्यूटर का जनक या कंप्यूटर का पितामह कहा जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? चार्ल्स बेबेज को। कंप्यूटर को हिंदी में क्या कहते हैं? कंप्यूटर को हिंदी में कहते हैं संगणक। क्या कहते हैं? संगणक। इसके बाद बात करते हैं कंप्यूटर लैटिन भाषा के किससे मिलके बना है? कंप्यूट शब्द से मिलके बना है। कंप्यूट का मीन्स होता है गणना करना। कंप्यूट का मीन क्या होता है? गणना करना। जब हम इसमें ई आर लगा देते हैं तो क्या बन जाता है ये? कंप्यूटर। अब कंप्यूटर का फुल फॉर्म है क्या? इसकी फुल फॉर्म जानते हैं दोस्तों, कई लोगों को ये पता नहीं रहता। सी का मतलब होता है कॉमन। सी का मतलब क्या होता है? कॉमन। कॉमन का मतलब होता है सामान्य। सामान्य। इसके बाद बात करते हैं ओ। ओ का मतलब होता है ऑपरेटर। ओ का मतलब क्या होता है? ऑपरेटर। ऑपरेटर का मतलब होता है इसको चलाने वाला, कंप्यूटर को चलाने वाला। एम का मतलब होता है दोस्तों मशीन। कंप्यूटर एक क्या है? मशीन है। इसके बाद बात करते हैं पी। पी का मतलब होता है पर्पज। पर्पज का मतलब क्या होता है? उद्देश्य। क्या होता है? उद्देश्य। इस मशीन को आप किस उद्देश्य से चला रहे हो? यू का मतलब होता है यूज्ड फॉर। यूज्ड फॉर मतलब होता है उपयोगी के लिए, उपयोग के लिए। आप किस उपयोग के लिए इस मशीन को चला रहे हो? ट्रेड का मतलब होता है व्यापार। आप कंप्यूटर के द्वारा क्या करते हो? व्यापार। ई का मतलब होता है एजुकेशन। ई का मतलब क्या होता है? एजुकेशन। और आर का मतलब होता है दोस्तों रिजल्ट। आप, आपको कंप्यूटर से क्या मिलते हैं? रिजल्ट। पहले आप गणना करने के लिए कैलकुलेटर का उपयोग करते थे। थॉमस डी कोलमार एक वैज्ञानिक है, थॉमस डी कोलमार, जिसने सन 1820 के अंदर पहला यांत्रिक कैलकुलेटर का आविष्कार किया था, जो केवल क्या कर सकता था, गणना कर सकता था। लेकिन हमारा जो कंप्यूटर बनाया है 1822 से अठारह के मध्य चार्ल्स बेबेज द्वारा, ये तार्किक गणनाएँ करता है। कौन सी गणनाएँ करता है दोस्तों? तार्किक गणनाएँ। जोड़ घटाव गुणा बाकी जो सामान्य गणना होती है वो तो करेगा, इसके अलावा अन्य गणना भी, अवकलन, समाकलन, ये सारी की सारी गणना किसके द्वारा की जा सकती है? कंप्यूटर के द्वारा की जा सकती है। कंप्यूटर को हिंदी में क्या कहते हैं? संगणक। कंप्यूटर सबसे ये मिलके बना था। अब बात करते हैं दोस्तों कंप्यूटर के मुख्य पार्ट क्या होते हैं। देखो आपको दिख रहे होंगे कंप्यूटर के मुख्य रूप से पार्ट मॉनिटर होता है, कीबोर्ड होता है, माउस होता है और सीपीयू होता है। और दोस्तों ये सीपीयू है जो सीपीयू, सीपीयू का, का पूरा नाम होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। क्या होता है? Central processing unit. क्या होता है? Central processing unit. याद रखनी है दोस्तों, कई एग्जामों में पूछी जाती है। कंप्यूटर का जो मस्तिष्क होता है, कंप्यूटर का मस्तिष्क किसे कहा जाता है दोस्तों? सीपीयू को। कंप्यूटर का मस्तिष्क किसे कहा जाता है दोस्तों? सीपीयू को। लेकिन आपसे पूछ ले कि सीपीयू का मस्तिष्क किसे कहा जाता है, तो सीपीयू के अंदर एक चिप लगी होती है, उसको बोलते हैं मदरबोर्ड। क्या बोलते हैं? मदरबोर्ड। सीपीयू का मस्तिष्क से कहा जाता है दोस्तों मदरबोर्ड को, जबकि कंप्यूटर का मस्तिष्क सीपीयू। याद रखना दोस्तों। बात करते हैं सीपीयू के पार्ट कितने होते हैं। इसको मुख्य रूप से तीन भागों में बांटा है, सीयू, एलयू और एमयू। दोस्तों राजस्थान पुलिस के जो फर्स्ट पारी का एग्जाम था उसमें आपसे पूछा गया था ALU, arithmetic logical unit. क्या करता है ये? तार जो गणनाएँ होती है, जितनी भी प्रकार की गणना संबंधित क्रियाएँ होती है, कहां पर होती है? एएलयू में। इसके बाद करते हैं कंट्रोल यूनिट। कंट्रोल यूनिट का मुख्य कार्य क्या होता है? जो कंप्यूटर के अंदर आप डाटा प्रोस डाटा इनपुट करते हो तो उसको प्रोसेसिंग के दौरान कंट्रोल करना, जो प्रक्रिया चलती है उसके दौरान कंट्रोल करना किसका कार्य होता है? कंट्रोल यूनिट का।
बात करते हैं एम यू यू का मतलब क्या होता है। इसका मतलब होता है मेमोरी यूनिट। यह क्या करता है, जिस प्रकार से आप कोई भी चीज़ पढ़ के अपनी याददाश्त में सम, सम, रखते हो, उसी प्रकार से कंप्यूटर के अंदर भी क्या होती है, मेमोरी यूनिट। आप कोई भी चीज़ इसके अंदर सेव करके रख सकते हो, मेमोरी यूनिट। ये कम, ये सीपीयू के मुख्य रूप से तीन पार्ट होते हैं, C U, A L U, M U. CPU का मस्तिष्क मदरबोर्ड। बात करते हैं इसके बाद हम माउस की। दोस्तों ये माउस है, माउस में मुख्य रूप से दो बटन होते हैं, लेकिन एक बीच वाला बटन होता है जिसको क्या कहते हैं, स्क्रॉल बार। उसके द्वारा क्या कर सकते हो आप, उस स्क्रॉल बार के द्वारा अप डाउन फाइल को ऊपर नीचे ले जा जा सकते हो। इसके बाद बात करते हैं इसके लेफ्ट और राइट बटन का क्या कार्य होता है। दोस्तों जो माउस का लेफ्ट बटन होता है उसका मुख्य रूप से कार्य ज़्यादा होता है। आपको कंप्यूटर की स्क्रीन पे जैसे माउस को हिलाते हो तो आपको यहाँ पर एक पॉइंटर दिखाई देगा। क्या दिखाई देगा? पॉइंटर। इसके बाद बात करते हैं हम लेफ्ट बटन का क्या कार्य होता है। माउस का जो लेफ्ट बटन होता है, कोई भी जब आप लेफ्ट बटन किसी पर क्लिक करते हो, फोल्डर पे, आइकन पे, तो सेलेक्ट हो जाता है और दो बार क्लिक करने पर वो ओपन हो जाता है। मतलब एक बार क्लिक करोगे तो सेलेक्ट, दो बार करोगे तो ओपन, एक बार सेलेक्ट, दो बार में ओपन। राइट बटन की बात करते हैं। राइट बटन का मुख्य कार्य एक ही होता है, इसका जब आप उपयोग करते हो विशेष कार्य में तो पॉपअप मेनू खुलती है। कौन सी मेनू खुलती है? पॉपअप मेनू खुलती है। बात करते हैं नेक्स्ट हम कीबोर्ड की। दोस्तों कीबोर्ड, कीबोर्ड जो कंप्यूटर के अंदर इनपुट डिवाइस है, इसके द्वारा आप कोई भी डाटा भेज सकते हो। कीबोर्ड में कितनी की होती है, सबसे पहला तो क्वेश्चन यही बनता है। दोस्तों जो कीबोर्ड होता है इसमें 104 से लेकर 108 की होती है। अगर आपको 104 या 108 ऑप्शन में मिले तो आपको 104 और 108 पे क्लिक करना है, लेकिन अगर आपको 108 मिले तो आपको 108 पे प्राथमिकता देनी है और 108 नहीं मिले तब आपको 104 पे प्राथमिकता देनी है। अब कीबोर्ड की जो की होती है उनको कितने भागों में बांट सकते हैं? कीबोर्ड की की को छह भागों में बांटा है। बात करते हैं जो कीबोर्ड होती है, कीबोर्ड में सबसे बड़ी की होती है, उसे क्या कहते हैं? स्पेस बार। कौन सी की कहते हैं? स्पेस बार। इसके द्वारा आप क्या कर सकते हो? स्पेस छोड़ सकते हो। जब आप वर्क करते हो वर्ड में, कोई शब्द टाइप करते हो, स्पेस देने के लिए इसका उपयोग कर सकते हो। इसके बाद बात करते हैं इसकी जो की होती है, पहले आती है अल्फाबेटिक की। अल्फाबेटिक की कितनी होती है? A to Z, A to Z कितनी होती है? ए टू जेड मतलब 26। 26 कौन सी की होती है? अल्फाबेटिक की। दूसरी आती है न्यूमेरिकल की। न्यूमेरिकल की कितनी होती है? जीरो टू नाइन। कितनी होती है? टोटल टेन की। न्यूमेरिकल की कितनी होती है? टेन की। इसके बाद बात करते हैं तीसरी आती है एडिटिंग की। एडिटिंग की, इसके द्वारा आप एडिट कर सकते हो। एडिटिंग की, एडिटिंग की की संख्या दोस्तों तेरह होती है। कितनी होती है? तेरह। याद रखना एडिटिंग की की संख्या कितनी होती है? तेरह। जैसे आपको, आपको वर्ड में लाइन के प्रारंभ में जाना है तो आप लाइन के प्रारंभ में जाने के लिए क्या, किसका यूज करोगे? होम का। लाइन के अंत में जाने के लिए किसका उपयोग करोगे? एंड का। इसके बाद आपको पेज, इसके बाद आपको कोई शब्द राइट से डिलीट करना है, राइट की तरफ से आपको डिलीट करना है, तो किसका उपयोग करोगे आप? डिलीट की का। लेकिन लेफ्ट हैंड, लेफ्ट की तरफ से आपको कोई डिलीट करना है तो किसका उपयोग करोगे आप? बैक स्पेस का। किसका उपयोग करोगे? बैक स्पेस। याद रखना दोस्तों, बैक स्पेस क्या करती है? लेफ्ट से एक एक अक्षर मिटाने का काम करती है, जबकि राइट से एक एक अक्षर मिटाने के लिए किसका यूज करते हैं? राइट से एक एक अक्षर मिटाने के लिए डिलीट की का उपयोग करते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके बाद कंप्यूटर में ये होगी तीन की, फिर इसके बाद सिम्बो, सिंबल की पाई जाती है। सिंबल की, ठीक है, इनकी संख्या कोई निश्चित नहीं है। सिंबल की मतलब चिन्ह बताने वाली होती है, प्लस माइनस गुणा भाग जो भी चिन्ह आते हैं आपके, वो बताने के लिए सिंबल की का उपयोग किया जाता है। फिर उसके बाद कंप्यूटर के अंदर विशेष की भी होती है कुछ, जैसे अल्टर, कंट्रोल, है ना, और कंट्रोल, और इसके बाद, इसके बाद कंट्रोल और पोज की, टेप, इसके बाद नेक्स्ट आती है इसमें एंटर की। ये क्या होती है? कुछ विशेष कार्य करने वाली की होती है। जैसे शिफ्ट, शिफ्ट का उपयोग किसमें करते हो आप? शिफ्ट का उपयोग करके आप क्या कर सकते हो? शिफ्ट के साथ अगर कोई की दबाते हो, माना कि ये शिफ्ट है, शिफ्ट के साथ कोई की दबानी है आपको, शिफ्ट के साथ कोई की दबाओगे तो कैपिटल अक्षर टाइप होगा। कौन सा अक्षर टाइप होगा? कैपिटल। इसके बाद कैप्स लॉक, यहाँ पर पाया जाता है कैप्स लॉक। अगर आपको सारे अक्षर कैपिटल टाइप करने हैं और शिफ्ट का उपयोग नहीं करना है, बिना शिफ्ट के कैपिटल टाइप करने के लिए आप किसको ऑन कर दोगे? कैप्स लॉक को। किसको ऑन कर दोगे? कैप्स लॉक को। कंप्यूटर में तीन इंडिकेटर होते हैं, कैप्स, नम और स्क्रॉल लॉक। कैप्स, नम और स्क्रॉल लॉक। कितने इंडिकेटर होते हैं कीबोर्ड के अंदर? कैप्स, नम, स्क्रॉल लॉक। ये हुई दोस्तों कीबोर्ड के बारे में चर्चा। अब बात कर लेते हैं थोड़े मॉनिटर के बारे में। दोस्तों जैसे ही आप कंप्यूटर को ऑन करते हो तो आपके सामने एक स्क्रीन आती है। कई बार पूछा जाता है वो स्क्रीन क्या कहलाती है? डेस्कटॉप कहलाती है। क्या कहलाती है दोस्तों? डेस्कटॉप कहलाती है। अब डेस्कटॉप पे छोटे-छोटे आपको आइकन्स नजर आते हैं। डेस्कटॉप पे जो पाए जाते हैं उनको क्या कहते हैं? आइकन्स कहते हैं। इसके बाद बात करते हैं जो आपका ये डेस्कटॉप वाला पार्ट है, डेस्कटॉप पे आपको आइकन नजर आते हैं और फोल्डर नजर आते हैं। फोल्डर किस कलर के होते हैं? फोल्डर पीले कलर के होते हैं। कैसे होते हैं दोस्तों? फोल्डर पीले कलर के होते हैं। इसके बाद बात कर लेते हैं जो आपका ये कंप्यूटर है, कंप्यूटर के अंदर कौन-कौन से डिवाइस होते हैं। इनपुट डिवाइस होता है, आउटपुट डिवाइस होता है और इनपुट आउटपुट डिवाइस होता है। अब इनपुट डिवाइस क्या होते हैं? इनपुट डिवाइस वे डिवाइस होते हैं जिनके द्वारा आप कोई भी डाटा भेज सकते हो। कंप्यूटर के अंदर डाटा भेजने के लिए जिसका उपयोग करते हैं वो डिवाइस कौन से कहलाते हैं दोस्तों? इनपुट डिवाइस कहलाते हैं। देखते हैं इनपुट डिवाइस। इनपुट का मतलब इन, अंदर भेजना। अंदर भेजने के लिए कौन से डिवाइस होते हैं? इनपुट। जैसे ट्रैक बॉल, ट्रैक बॉल आप जैसे ही आप ट्रैक बॉल करोगे तो यहाँ पर आपको ट्रैक बॉल डेस्कटॉप पे नजर आएगी। पॉइंटर जैसे घूमता है ना वैसे। टच पैड, टच पैड आपने देख ही रखी है, जैसे टच करते हो आप तो कार्य संपन्न होता है। इसके बाद कीबोर्ड, जैसे आप कोई की दबाओगे यहाँ से तो अक्सर आपको कहाँ दिखेगा? डेस्कटॉप पे। अंदर पहुंच गया तो इनपुट हो गया। माउस, आप माउस को हिलाओगे तो यहाँ पर कर्सर आपका रोटेट करेगा। इसके बाद सेंसर, सेंसर आपने देखे होंगे, कुछ सेंसर होते हैं, सेंसर के द्वारा वो क्या होते हैं, अपनी प्रक्रिया प्रोसेसिंग करते हैं। जॉयस्टिक, जॉयस्टिक कई बार पूछा जाता है दोस्तों, जॉयस्टिक एक इनपुट डिवाइस है जिसका मुख्य कार्य क्या होता है। आपने वीडियो गेम खेला होगा, जॉयस्टिक एक प्रकार का हैंडल नुमा इस प्रकार की संरचना होती है। वो वीडियो गेम में आप जो देखते हो जॉयस्टिक हैंडल नुमा संरचना होती है, आगे पीछे करने के काम आता है।
स्कैनर, स्कैनर के द्वारा आप कोई भी चीज स्कैन करके डेस्कटॉप पे भेज सकते हो। इसके बाद बात करते हैं वेब कैमरा, आप अपना चेहरा या फोटो इसके अंदर भेज सकते हो। इसके बाद माइक्रोफोन, अपनी अपनी आवाज को इसके अंदर भेज सकते हो। इसके बाद OCR, OCR क्या होता है दोस्तों? Optical character recognition, optical character recognition, याद रखना दोस्तों इसकी पूरा नाम ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। हस्तलिखित डाटा को पढ़ने के लिए, हाथ से लिखे हुए डाटा को पढ़ने के लिए किसका उपयोग करते हैं दोस्तों? OCR का उपयोग करते हैं। कई बार एग्जामों में पूछा गया है हस्तलिखित डाटा को किससे पढ़ते हैं? OCR से। OMR को पढ़ते नहीं है इससे, याद रखना दोस्तों। OMR को पढ़ने के लिए तो OMR use किया जाता है। जो आपकी OMR होती है ना कंपटीशन एग्जाम की, तो OMR को पढ़ने के लिए OMR का उपयोग किया जाता है। बात करते हैं इसका पूरा नाम क्या होता है। इसका पूरा नाम होता है optical mark recognition, optical mark recognition. इसका क्या होता है? Optical character recognition. बात कर लेते हैं MICR। दोस्तों MICR, अब MICR क्या होता है? मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। जो आपका ये होता है MICR, इसका यूज याद रखना किसमें होता है? बैंकों में। बैंक में इसका यूज होता है। और किस लिए होता है? आपने देखी होगी आपके जो चेक होते हैं, चेक पे इस प्रकार की लाइनें होती है, ठीक है, गुप्त डाटा छिपा होता है, उसको पढ़ने के लिए MICR का उपयोग किया जाता है। ये जीरो बिट व एक बिट में इस डाटा को पढ़ता है। बड़े डाटा को पढ़ने के लिए एक बिट, छोटे डाटा को पढ़ने के लिए जीरो बिट। याद रखना जीरो और एक बिट में पढ़ता है। ये हुए दोस्तों आपके इनपुट डिवाइस। बात कर लेते हैं आउटपुट डिवाइस की। कंप्यूटर के आउटपुट डिवाइस, आउटपुट का मतलब होता है वे डिवाइस जो आपको बाहर से उनको देख सकते हो, वे डिवाइस जिनको आप छू सकते हो, और वे डिवाइस आउटपुट जिनसे आप आउटपुट प्राप्त कर सकते हो, कोई भी चीज आप प्राप्त कर सकते हो, क्या कहलाते हैं? आउटपुट डिवाइस कहलाते हैं। आउटपुट डिवाइस क्या होते हैं? वे डिवाइस जिनके द्वारा आप आउटपुट प्राप्त करते हो। कोई भी चीज आपने कंप्यूटर में डाली वो आपको प्राप्त होगी। बात करते हैं मॉनिटर।
मॉनिटर में जैसे आपने कुछ टाइप किया तो आपको कहाँ दिखेगा? मॉनिटर में। आउटपुट हुआ, आपको चीज दिखाई दिखाई दी तो मतलब आपको आउटपुट हुआ तो कौन सा हो जाएगा? मॉनिटर। पहला हुआ आपका आउटपुट डिवाइस मॉनिटर। मॉनिटर में जो आपको कॉपी दिखाई दी गई है उसको क्या कहते हैं? Soft copy. कौन सी कॉपी कहते हैं? सॉफ्ट कॉपी, क्योंकि वो आपके हाथ में नहीं आई है, वो आपको मॉनिटर पे दिखाई दे रही है। बात करते हैं प्रिंटर। प्रिंटर के द्वारा आप कोई भी चीज को प्रिंट कर सकते हो। प्रिंटर के द्वारा जो आपको प्रिंट प्राप्त होती है उसको क्या कहते हैं? हार्ड कॉपी। क्या कहते हैं दोस्तों? Hard copy. याद रखना, कंप्यूटर के अंदर दिखाई देगी तो सॉफ्ट, और आपके हाथ में प्राप्त हो जाएगी प्रिंट होके तो हार्ड कॉपी कहलाती है। हेडफोन, हेडफोन आप जानते हो, इसका, इसको लगा के हम आवाज प्राप्त करते हैं कंप्यूटर की, गाना सुन सकते हैं। स्पीकर गाने सुनने में उपयोग करते हैं, आउटपुट डिवाइस है। प्लोटर, प्लोटर का उपयोग दोस्तों बड़ी-बड़ी इमारतें होती है, बड़ी-बड़ी इमारतों की नक्शे डिजाइन तैयार करने में प्लोटर का उपयोग किया जाता है। याद रखना दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट है, कई एग्जामों में पूछा गया है। समुंदर के अंदर कोई भी स्थिति का पता लगाने के लिए, गहराई में किसी स्थिति का पता लगाने के लिए, बड़ी-बड़ी इमारतें बनाने के लिए जो नक्शे तैयार किए जाते हैं, किसका उपयोग होता है दोस्तों? प्लोटर का उपयोग होता है। टच स्क्रीन, टच स्क्रीन आप सब जानते हैं। प्रोजेक्टर, प्रोजेक्टर आप जानते हो, प्रोजेक्टर के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, कोई भी चीज को हम बोर्ड पे ला सकते हैं। ये हुए कंप्यूटर के आउटपुट डिवाइस। इसके बाद बात करते हैं कंप्यूटर के इनपुट और आउटपुट डिवाइस कौन-कौन से होते हैं। दोस्तों कंप्यूटर के इनपुट और आउटपुट डिवाइस के बारे में चर्चा करते हैं थोड़ी सी, कौन-कौन से होते हैं कंप्यूटर के इनपुट और output device. Input and input output device, output device. अब कंप्यूटर के इनपुट और आउटपुट डिवाइस कौन-कौन से होते हैं? कंप्यूटर के इनपुट और आउटपुट डिवाइस होते हैं hard disk, hard disk, hard disk कौन सी है, हार्ड डिस्क कौन सा डिवाइस है? हार्ड डिस्क इसका इनपुट आउटपुट डिवाइस है, ठीक है। इसको आप निकाल भी सकते हो और कंप्यूटर के अंदर डाल भी सकते हो आवश्यकता पड़ने पर। दूसरा मेमोरी, मेमोरी भी इसका क्या है, मेमोरी भी आपने मेमोरी कार्ड देखा होगा, उसको आप डाल देते हो, निकाल लेते हो, ठीक है। इन भी कर सकते हो, आउट भी कर सकते हो मेमोरी कार्ड को। इसके बाद बात करते हैं तीसरा pen drive. Pen drive, पेन ड्राइव और कैश मेमोरी वगैरह इसके क्या होते हैं? इनपुट आउटपुट डिवाइस होते हैं, जिसको आप इन भी कर सकते हो और आउट भी कर सकते हो। कौन से कहलाते हैं? Input output device. अब कंप्यूटर में आप कोई भी डाटा भेजते हो तो दोस्तों उसके अंदर क्या होती है? एक प्रक्रिया चलती है, एक प्रोसेसिंग चलती है। तो उस प्रक्रिया के दौरान कौन-कौन से डिवाइस पाए जाते हैं, प्रक्रिया डिवाइस, प्रोसेसिंग डिवाइस कौन-कौन से होते हैं? तो आपने देखा होगा पहला तो हो गया सीपीयू। सीपीयू का मस्तिष्क कौन सा होता है? मदरबोर्ड। और इसके अंदर क्या होती है? मेमोरी। ये तीनों की तीनों में क्या होती है? प्रोसेसिंग। प्रोसेसिंग में अगर पाया जाए तो कौन आएगा? सीपीयू। सीपीयू के कौन-कौन से पार्ट होते हैं? मदरबोर्ड, मेमोरी, सीपीयू, ठीक, रैम रोम वगैरह इसमें आ जाएगी। इसके बाद बात करते हैं कंप्यूटर के अंदर वेब ब्राउजर कौन-कौन से होते हैं। एक, एक, एक आपसे क्वेश्चन वेब ब्राउजर का 100% पूछा जाता है। देखो, जिनके द्वारा आप इंटरनेट चला सकते हो, इंटरनेट एक्सप्लोर, इंटरनेट एक्सप्लोर बना रहता है। इसके बाद मोजिला, फायरफॉक्स, इसके द्वारा आप इंटरनेट चला सकते हो। गूगल, क्रोम, सफारी, ये क्या होते हैं दोस्तों? इंटरनेट वेब ब्राउजर होते हैं। इसके अलावा आपको कोई भी दिखे वो वेब ब्राउजर नहीं है। कौन-कौन से? Internet Explorer, Mozilla, Firefox, Google, Safari, Chrome, ये क्या होते हैं दोस्तों? वेब ब्राउजर होते हैं। बात कर लेते हैं जो आप डाटा कंप्यूटर में भेजते हो वो स्टोरेज कहाँ पर होता है। तो हार्ड डिस्क पाई जाती है, मेमोरी पाई जाती है, कैश मेमोरी पाई जाती है, रजिस्टर पाई जाती है। ये स्टोरेज डिवाइस होते हैं। इसका क्रम आपसे आपसे पूछा जाए तो इसका क्रम क्या होगा दोस्तों? देखो, सबसे ज्यादा डाटा किसके अंदर समाहित होता है? सबसे ज्यादा होता है हार्ड डिस्क के अंदर। किसके अंदर होता है? हार्ड डिस्क के अंदर। इसके बाद दूसरे नंबर पे कौन आता है? दूसरे नंबर पे आता है मेमोरी। दूसरे नंबर पे कौन आता है? मेमोरी आता है। ठीक है, मेमोरी में आपकी रैम होगी, रैम, रैम रोम वगैरह जो भी मेमोरी आती है सारी मेमोरियां। इसके बाद बात करते हैं कैश मेमोरी। कौन सी आती है? Cache memory. दोस्तों याद रखना, कैश मेमोरी अस्थायी डाटा को संग्रह करती है, अस्थायी डाटा को संग्रह करती है। और फर्स्ट नंबर पे कौन सा आ जाएगा? रजिस्टर। कौन सा आ जाएगा? रजिस्टर। तो सबसे ज्यादा कौन करेगा? हार्ड डिस्क, फिर मेमोरी, फिर कैश, फिर रजिस्टर। मतलब छोटी इकाई क्या होगी? रजिस्टर।
अगर आपसे पूछा जाए सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है? रजिस्टर। सबसे बड़ी इकाई हार्ड डिस्क। तो इस प्रकार से हमने स्टोरेज डिवाइस, ये कंप्यूटर के पार्ट के बारे में चर्चा की। थोड़ी सी चर्चा हम कंप्यूटर की फ़ंक्शन की के बारे में चर्चा चर्चा कर लेते हैं। कीबोर्ड की फ़ंक्शन की छूट गई थी। फ़ंक्शन की दोस्तों आप जानते हो फ़ंक्शन की कितनी होती है? F1 से लेकर F12 तक होती है। F1 से लेकर F12 तक होती है। अब दोस्तों जो फ़ंक्शन की होती है, फ़ंक्शन की F12, F1 से लेकर F12 तक होती है। अब इनके कार्य क्या-क्या होते हैं, फ़ंक्शन की के कार्य के बारे में चर्चा करते हैं। देखो दोस्तों F1, F1 का मुख्य कार्य क्या होता है? हेल्प डेस्क। आपको किसी प्रकार की हेल्प चाहिए तो F1 के द्वारा हेल्प डेस्क खुल जाती है। इसके बाद F2, F2 के द्वारा क्या कर सकते हो आप? फाइंड। कोई भी चीज आपको ढूंढनी है, माना कि कोई आपको मिल नहीं रही है, फाइंड करना है तो फाइंड करने के लिए किसका उपयोग कर सकते हो आप? F2 का उपयोग कर सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं आपको F3। F3 के द्वारा क्या कर सकते हो? सर्च। ये सर्च करने के काम आती है। कोई भी चीज आपको सर्च करनी है तो डायरेक्टर F3 का उपयोग कर सकते हो। बात करते हैं इसके बाद F5, F4। F4 का उपयोग किसमें करते हैं दोस्तों? F4 का उपयोग करते हैं हम कोई भी चीज आपको रिपीट करनी है या बोल्ड करनी है, कोई भी चीज माना कि आपको ए रिपीट करना है, रिपीट करने के लिए किसका यूज कर दोगे? F4 का। और F5 very important की है, याद रखना दोस्तों। पहली तो याद रखना ये वाली किस किस लिए होता है इसका यूज? हेल्प डेस्क के लिए। आपको हेल्प चाहिए, हेल्प डेस्क खुलेगी। इसके द्वारा कोई भी चीज फाइंड करनी है ढूँढने के लिए। इसके बाद ये याद रखना दोस्तों, रिफ्रेश। रिफ्रेश करने के लिए कौन सी की का उपयोग करते हैं? F5 का। और इसके बाद बात कर लेते हैं सबसे इंपॉर्टेंट की होती है F7। इसका ग्रामर और स्पेलिंग चेक में जितनी प्रकार की स्पेलिंग है, स्पेलिंग चेक करनी है आपको और ग्रामर चेक करनी है तो F7 का उपयोग कर सकते हो। और F12 का जो उपयोग होता है, F12 का उपयोग करते हैं सेव एज के रूप में। कोई भी फाइल आपको सेव एज के रूप में रखनी है तो डायरेक्टर आप F12 दबा दो, सेव एज के रूप में आपकी फाइल संग्रहित हो जाएगी। तीन की आपको मुख्य रूप से याद रखनी है फंक्शन में। F12 क्या होता है? Save as. F1 क्या होता है?
मुख्य रूप से हेल्प डेस्क खोलने में। और F7 क्या करती है? स्पेलिंग और ग्रामर चेक करने में। आपको F7 याद रखनी है दोस्तों, स्पेलिंग और ग्रामर चेक करने में इसका उपयोग करते हैं। इसके आगे हम बाद में बात करेंगे। आपको मैं चाह, मेरे को आपको बड़ा अच्छा लगा होगा वीडियो देख के। आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, जिससे हम कंप्यूटर के बारे में बारे में अधिक से अधिक जानकारी दे पाएँ। जय हिंद, वंदे मातरम। Good morning.